नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Targeton में। उम्मीद कर रहा हूं कि बढ़िया होंगे और अच्छे से आप सभी आगे आने वाला एग्जाम CTET के लिए अपने आप को तैयार कर रहे होंगे। चलिए जल्दी से जुड़िएगा। हम लोग बात कर रहे हैं CTET में EVS के लिए। तो एक लेक्चर इसके पहले भी मैंने आपको पढ़ा है, जहां पर मैंने भारत के मानचित्र से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, भारत के राज्य और केंद्र शासित राज्यों को लेकर या भारत के तटीय राज्यों को लेकर, पूर्वोत्तर भारत के राज्यों को लेकर किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हमने एक वीडियो इसके लिए आपको बनाया था और आपको उसमें जितनी भी बारीकियां हो सकती हैं, जो भी बेहतर पॉइंट हो सकते हैं, उन सभी को आपसे डिस्कस किया था। अब एक और टॉपिक है जिसमें हम लोग मानचित्र पर आधारित अध्ययन करेंगे। यहाँ पर कई सारे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। जैसे यहाँ पर मैंने देखिएगा प्रीवियस ईयर के कुछ प्रश्नों को लगाकर रखा है। हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ स्थित है, ये प्रीवियस ईयर का प्रश्न है, ठीक है। जैसे भारत में बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर और गोवा की स्थिति क्या है, ये पूर्व में पूछा गया प्रश्न है। तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं, तो ये तो क्वेश्चन मैं करा चुका हूं। तमिलनाडु राज्य आप देखिएगा, तमिलनाडु एक तटीय राज्य है और तमिलनाडु किससे सीमा बनाता है, तो तमिलनाडु केरल से सीमा बनाएगा, तमिलनाडु आंध्र प्रदेश से सीमा बनाता है और किससे बनाएगा, कर्नाटक से। तो देखिएगा केरल, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र से सीमा बनाएगा नहीं, ऊपर वाला देखिए उड़ीसा से सीमा बनाएगा नहीं, महाराष्ट्र से सीमा नहीं बनाता है ना छत्तीसगढ़ से, आंध्र प्रदेश हो गया, केरल हो गया, कर्नाटक, है ना। तो मानचित्र पर आधारित प्रश्न जो बनते हैं उनको हम आपको डिस्कस कर रहे हैं। आज का जो लेक्चर है बेसिकली यह पूछा जाएगा आपसे प्राइमरी में, है ना। जो एक से पांच तक का एग्जाम होगा, प्राइमरी लेवल का एग्जाम होगा, यहाँ पर आपसे प्राइमरी के लिए प्रश्न बनेंगे और अच्छे खासे प्रश्न बनते हैं। प्रश्न देखने में जरूर सिंपल लगते हैं, आपको देखते ही लगेगा कि बहुत आसान सा प्रश्न है, लेकिन वह प्रश्न आसान नहीं रहता है। लेकिन वह प्रश्न आसान नहीं रहता है। प्रश्न जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे होते हैं तो एक बर्डन रहता है, एक दबाव रहता है और उस दबाव की स्थिति में आप सिंपल सिंपल प्रश्नों को भी क्या कर देते हैं, गलत कर देते हैं। तो यहाँ पर पहले अच्छे से समझिएगा, फिर जो स्क्रीन पर मैंने प्रश्न लगा रखे हैं उनको, उनका हम लोग अध्ययन करेंगे, ठीक है। आइएगा, तो मानचित्र और मानचित्र के साथ साथ दिशाओं पर आधारित क्वेश्चन है। जैसे दिल्ली के सापेक्ष गोवा की स्थिति क्या है, है ना, या दिल्ली के सापेक्ष मध्य प्रदेश की स्थिति क्या है, इस प्रकार के प्रश्न आएंगे। सबसे पहले हम दिशाओं के बारे में बात कर लेते हैं। अगर दिशाओं के बारे में बात करते हैं तो यहाँ देखिएगा, अगर दिशाओं के बारे में बात करते हैं तो हमेशा याद रखिएगा, जब भी आपसे दिशाओं के बारे में बात की जाए, मैं इस प्रकार से चार दिशाएं बना देता हूं, हमेशा याद रखना है। ऊपर वाली दिशा उत्तर होती है और नीचे वाली दिशा क्या होती है, नीचे वाली दिशा दक्षिण होती है। ऊपर वाली दिशा उत्तर होती है, नीचे वाली दिशा कैसी होती है, नीचे वाली दिशा दक्षिण। ऊपर वाली उत्तर, नीचे वाली दक्षिण। आगे वाली दिशा पूरब होती है और पीछे वाली दिशा क्या होती है, पीछे वाली दिशा पश्चिम होती है। यानी पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये चार दिशाएं होती हैं। मैं एक बार फिर से दूसरा मानचित्र बना देता हूं, दूसरे दोबारा से ऐसा फिगर बना देता हूं, समझिएगा।
इस प्रकार से मैं दोबारा आपको समझा देता हूं, समझिएगा। पीछे वाला हमेशा याद रखिएगा पश्चिम, आगे वाला याद रखिएगा पूरब, ऊपर वाला याद रखिएगा उत्तर और नीचे वाला याद रखिएगा दक्षिण। नीचे वाला याद रखिएगा दक्षिण। ये मुख्य रूप से हमारे पास चार दिशाएं हैं। जब भी आपसे दिशाओं वाले प्रश्न पूछे जाएंगे हमेशा याद रखना है कि ऊपर वाली उत्तर दिशा होगी और नीचे वाली दक्षिण दिशा, ठीक है। उसके बाद यहां देखिएगा, यहां पर अगर हम इस डायरेक्शन की बात करते हैं, अगर हम यहां पर इस डायरेक्शन की बात करते हैं तो ये आपकी नॉर्थ ईस्ट है। ये आपकी क्या है? नॉर्थ ईस्ट है, यानी उत्तर और पूर्व का मध्य। उत्तर और पूर्व का मध्य क्या कहलाएगा? उत्तर और पूर्व का मध्य नॉर्थ ईस्ट कहलाएगा। इसको आप उत्तर पूरब कह सकते हैं। ये वाला जो भाग है ये पूर्व है और ये दक्षिण है। ये आपसे, इसको आप क्या नाम देंगे? इसको आप नाम देंगे साउथ ईस्ट। इसको आप क्या नाम दे देंगे? साउथ ईस्ट नाम देंगे, दक्षिण पूर्व। इसको क्या नाम देंगे? साउथ ईस्ट यानी दक्षिण पूर्व। उसके बाद अगर यहां पर बात की जाए, ये वाली डायरेक्शन कौन सी है? ये दक्षिण हो गया और ये पश्चिम हो गया, तो आप चाहें तो इसे दक्षिण पश्चिम कहिएगा या पश्चिम दक्षिण कहिएगा। तो मैंने लिख दिया एस मतलब साउथ और डब्ल्यू मतलब वेस्ट, दक्षिण पश्चिम, ठीक है। एक डायरेक्शन हमारी और बच जाती है और जो एक डायरेक्शन और है वो इस प्रकार से है। एक डायरेक्शन हमारी इस प्रकार से, ये नॉर्थ है, ये वेस्ट है, तो ये हो गया नॉर्थ वेस्ट यानी उत्तर पश्चिम। ये हो गया आपका नॉर्थ वेस्ट। ये आठ दिशाएं आपको याद रखनी है। कितनी दिशाएं हो गई काउंट कर लीजिएगा, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। ये आठ दिशाएं आपको याद रखनी है और इन्हीं आठ दिशाओं के आधार पर आप कोई भी प्रश्न होगा उस प्रश्न को आप आराम से कर पाएंगे। इन्हीं दिशाओं के आधार पर कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जाएगा आप आराम से प्रश्न कर ले जाएंगे, ठीक है। अब देखिएगा, मैं आपको कुछ बारीक चीजें समझाता हूं, कुछ बारीकियां जो प्रश्न पढ़ते समय आपको याद रखनी है। जैसे पहला फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला नंबर एक लिख देता हूं मैं। पहला फॉर्मूला, पहला नियम क्या है, ये चाहे तो फॉर्मूला कह लीजिएगा या फर्स्ट रूल कह लीजिएगा। रूल नंबर एक क्या है? रूल नंबर एक है, जैसे मान लीजिएगा क्वेश्चन मैं कहूं कि दिल्ली के सापेक्ष गोवा की स्थिति है। जैसे मैंने क्वेश्चन आपसे कहा कि दिल्ली के सापेक्ष, अच्छे समझिएगा, जैसे मैंने कहा दिल्ली के सापेक्ष गोवा की स्थिति है, दिल्ली के सापेक्ष गोवा की स्थिति है, दिल्ली के सापेक्ष गोवा की स्थिति है, दिल्ली के सापेक्ष गोवा की स्थिति है। मान लीजिएगा यह प्रश्न है, दिल्ली के सापेक्ष गोवा की स्थिति है। तो यहां पर इस प्रश्न में दो स्थान हमें मिल गए, एक स्थान का नाम है दिल्ली और दूसरे स्थान का नाम है गोवा। यहां पर दो स्थान हमें मिल गए, एक स्थान का नाम है दिल्ली और दूसरे स्थान का नाम क्या है, दूसरे स्थान का नाम है गोवा, ठीक है। तो एक दिल्ली हो गया, एक गोवा हो गया। अब अगर आप मानचित्र जानते हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि एक ब्लैंक मानचित्र बना सकते हैं। जैसे मान लीजिएगा मुझे मानचित्र बनाने आते हैं और अगर आप मुझसे लंबे अरसे से पढ़ रहे हैं और क्लास आपने ज्वाइन की है मेरी, तो मैंने आपको मानचित्र बनाना तो सिखा ही दिया होगा। मैंने आधा मानचित्र बना लिया। बखूबी जानते हैं यहाँ पर दिल्ली है, बखूबी जानते हैं कि यहाँ पर गोवा है। क्वेश्चन पूछ रहा है दिल्ली के सापेक्ष गोवा की स्थिति क्या है। क्वेश्चन है दिल्ली के सापेक्ष गोवा की स्थिति क्या है। अब इस प्रश्न को समझेंगे कैसे? जब भी दो स्थान दिए गए हों और के सापेक्ष पूछा जाए, लिखा है के सापेक्ष, जिस शहर के बाद के सापेक्ष लिखा हो, जैसे यहाँ पर दिल्ली के सापेक्ष लिखा है तो आपको दिल्ली के सापेक्ष लिखा है तो आपको क्या करना है, जहाँ पर दिल्ली बनाए हैं यहाँ पर आपको चार पॉइंट बना लेने हैं, आगे वाला पूरब, पीछे वाला पश्चिम, ऊपर वाला उत्तर और नीचे वाला दक्षिण। आपको ऐसे चार पॉइंट बना बना लेंगे। अब मैंने तो समझाने के लिए इस प्रकार बनाया है, लेकिन आप इस प्रकार से नहीं, गोवा थोड़ा सा दूरी पर है तो आप क्या कीजिएगा, इन लाइनों को थोड़ा सा बड़ा बनाइएगा, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगी। ये जो लाइंस हैं, इन लाइंस को आप क्या करिएगा, थोड़ा बड़ा बनाइएगा इस प्रकार से। आप इनको ऐसे बनाइएगा, ऊपर वाला उत्तर हो गया, नीचे वाला कौन सा हो गया दक्षिण, आगे वाला पूरब हो गया और पीछे वाला क्या हो गया, पीछे वाला पश्चिम। गोवा यहाँ पर है। तो बताइए कौन सी डायरेक्शन है, ये तो ये वाली डायरेक्शन हो गई, ये पश्चिम है और ये दक्षिण है, तो ये गोवा जो है वो दिल्ली के सापेक्ष कहाँ पर है, दक्षिण पश्चिम में है। आइएगा, मेरे हिसाब से दक्षिण पश्चिम में है। अब मानचित्र में देख लेते हैं। मानचित्र में देखिएगा दिल्ली यहाँ पर है, दिल्ली यहाँ पर है, तो मैंने कहा कि लंबे से ऐसे बनाइएगा, आपने लंबे से बना लिए। यहाँ पर उत्तर है, यहाँ पर पूरब है, यहाँ पर पश्चिम है और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर दक्षिण। गोवा यहाँ है, तो हम ये तो नहीं कह सकते कि दिल्ली के दक्षिण में है, बल्कि इस वाली डायरेक्शन में है। तो ये वाली डायरेक्शन हो गई आपकी साउथ वेस्ट। ये डायरेक्शन कौन सी हो गई, ये डायरेक्शन हो गई साउथ वेस्ट। नियम क्या समझी कि जिस शहर या जिस स्थान के बाद के सापेक्ष लिखा हो, जैसे उपरोक्त जो मैंने प्रश्न समझाया, यहाँ पर दिल्ली के सापेक्ष लिखा था, यहाँ पर क्या लिखा था, यहाँ पर लिखा था दिल्ली के सापेक्ष। तो दिल्ली के सापेक्ष जब लिखा है तो हम दिल्ली पर इस प्रकार की चारों दिशाएँ बनाएँगे। अब मान लीजिएगा मैं दूसरा क्वेश्चन कहूं, दूसरा क्वेश्चन मैं कहूं कि बताइएगा महाराष्ट्र के सापेक्ष उत्तर प्रदेश की स्थिति है। दूसरा प्रश्न मैं कहूं कि महाराष्ट्र के सापेक्ष उत्तर प्रदेश की स्थिति आप क्या करेंगे, बताइए। महाराष्ट्र के सापेक्ष, तो महाराष्ट्र यहां पर है, महाराष्ट्र यहां पर ऐसे चार पॉइंट बना दिए हमने, ऊपर वाला उत्तर हो गया, नीचे वाला दक्षिण हो गया, आगे वाला पूरब हो गया और पीछे वाला पश्चिम। महाराष्ट्र के सापेक्ष उत्तर प्रदेश कहाँ ए है, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, तो किस डायरेक्शन में है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में है। अब आप इसको और सटीक कैसे बनाया जा सकता है कि जहाँ पर, जैसे हमने कहा कि महाराष्ट्र के सापेक्ष उत्तर प्रदेश की स्थिति है, तो आप ये वहीं पर इन चार दिशाओं को बनाइएगा जहाँ पर उस राज्य की राजधानी स्थित हो। जैसे महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है यहाँ पर, है ना। आप इसको अगर और क्लियरिटी के साथ समझना चाहते हैं तो महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई यहाँ पर है, यहीं से आप बनाइएगा। यहीं से जब आप बनाएँगे तो ये उत्तर हो गया, ये दक्षिण हो गया, ये पूरब हो गया और ये पश्चिम हो गया। तो ये वाली डायरेक्शन कौन सी हो गई? ये वाली डायरेक्शन हो गई नॉर्थ ईस्ट। ये वाली कौन सी डायरेक्शन है? ये डायरेक्शन हो जाती है आपकी नॉर्थ ईस्ट। बताइएगा, क्लियर है? क्लियर है? कहीं पर कोई, कहीं पर कोई समस्या है नहीं, है ना? क्लियर? चलो, तो पहला टाइप का क्वेश्चन ये है, कोई भी राज्य देगा और उस राज्य के सापेक्ष पूछा जाए, उस राज्य के सापेक्ष पूछा जाए। अब देखिएगा, क्या इस प्रकार का मैंने कोई प्रश्न लिया है? प्रश्न देख लेते हैं, चलेगा। देखिएगा, भारत के मानचित्र में झारखंड, ये इस प्रकार का प्रश्न नहीं है। देखो लिखा है दूसरा प्रश्न है ये, है ना, मेरे क्रमांक में दूसरा है, ये CTET में पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न क्या कह रहा है? भारत में बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर और गोवा की स्थिति क्या है? खूब पूछा गया क्वेश्चन है। मैंने क्या आपको नियम बताया? मैंने नियम बताया कि जो भी स्थान, जो भी राज्य, जो भी शहर दिया जाए और उसके बाद लिखा हो के सापेक्ष, वहीं पर आपको चारों दिशाएँ इंडिकेट करनी है। कहां के सापेक्ष लिखा है? बिहार के सापेक्ष। कहां के सापेक्ष पूछ रहा है? पूछ रहा है बिहार के सापेक्ष। तो चलिए मानचित्र की ओर बढ़ते हैं, बिहार राज्य पहुँच जाते हैं, है ना। कहां पहुँच जाते हैं? बिहार पहुँचते हैं। चलो, बिहार के सापेक्ष पूछ रहा है ना, तो हमें और आपको करना क्या है कि जहाँ पर बिहार है इस प्रकार से हमें यहाँ पर क्या कर देना है, इस प्रकार से यहाँ पर चार रेखाएँ बना देनी, चारों दिशा बना देनी है। आगे वाली पूरब है, पीछे वाली पश्चिम है, ऊपर वाली उत्तर है और नीचे वाली दक्षिण है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक बार पढ़ेंगे। बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर, चलो पहले जम्मू कश्मीर देख लीजिएगा। बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर कहाँ है बताइएगा। जम्मू कश्मीर सर यहाँ है, तो ये बताइएगा बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर की स्थिति क्या है। ये नॉर्थ है, ये वेस्ट है, तो नॉर्थ वेस्ट, उत्तर पश्चिम है। और बिहार के सापेक्ष कहाँ की पूछा जा रहा है? गोवा, गोवा यहाँ पर है तो गोवा देखो यहाँ आ जाएगा। ये पश्चिम है और ये, ये पश्चिम और दक्षिण है, तो साउथ वेस्ट। आप देख लीजिएगा एन डब्ल्यू और एस डब्ल्यू यानी उत्तर पश्चिम। पहले ऑप्शन में देखते हैं उत्तर पश्चिम है किसी में, एक ऑप्शन है उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम। उत्तर पश्चिम ठीक है, तो उत्तर पश्चिम तो हमें मिल गया, और ये कौन सा है? दक्षिण पश्चिम। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? हमारा सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए ऑप्शन सी। कितना आसान सा है बताइएगा। मैंने नियम क्या बताया? नियम मैंने बताया कि जिस शहर के सापेक्ष पूछा जाए, जिस राज्य के सापेक्ष पूछा जाए, वहीं पर आपको क्या करना है, वहीं से चारों दिशाएँ आपको इंडिकेट करनी है। वहीं पर चारों दिशा बनाइएगा। दिए गए प्रश्न में बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर और गोवा की स्थिति पूछ रहा है, मैंने हल कर दिया क्वेश्चन। बताइएगा बात क्लियर है? बात समझ में आई मेरी? आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। क्या इस प्रकार का और भी कोई क्वेश्चन है? क्वेश्चन नंबर तीन, चलिए क्वेश्चन नंबर तीन भी नहीं है इस प्रकार का, भारत के मानचित्र में ए भी नहीं है, ए भी नहीं है, तो एक प्रश्न इस प्रकार का था। आइएगा, अब ये तो नियम नंबर एक था जो अभी हमने आपको समझाया, ये है नियम नंबर एक, यहाँ पर मेंशन भी किया था रूल नंबर एक। जब भी किस जिस शहर के सापेक्ष पूछा जाए हम वहीं से क्या करते हैं, वहीं से हम रेखाओं को निर्मित कर देते हैं, वहीं पर हम रेखाओं को निर्मित कर देंगे। अब दूसरा क्वेश्चन बनेगा टाइप नंबर टू, नियम नंबर दो। दूसरा क्वेश्चन ऐसे बनेगा, आपसे कह दिया जाएगा, अब राज्य आपको दे दिया जाएगा और दिशाएँ पूछ रहा है। जैसे कर्नाटक के सापेक्ष उत्तर प्रदेश की स्थिति है, कर्नाटक के सापेक्ष, तो के सापेक्ष वही हो जाएगा, है ना। दूसरा क्वेश्चन ऐसे ही है कि कर्नाटक के सापेक्ष या कर्नाटक के सापेक्ष वाला तो मैं करा चुका हूं, सॉरी। अब दूसरा टाइप का क्वेश्चन है कि कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में कौन सा राज्य है। ऐसा क्वेश्चन है कि कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में कौन सा राज्य है, दूसरे, दूसरा टाइप का क्वेश्चन है, दूसरा टाइप है, चाहे रूल टू कहिएगा, चाहे टाइप टू कहिएगा, चाहे फॉर्मूला टू कहिएगा। मैंने कहा कर्नाटक के साप, कर्नाटक के सापेक्ष नहीं है, सॉरी, कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में है ना, मैं क्वेश्चन देख लूं, कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में स्थित राज्य, कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में, कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में कौन सा राज्य स्थित है, कौन सा राज्य स्थित है, कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में कौन सा राज्य स्थित है, क्वेश्चन ये है। अब ऐसे प्रश्न आ जाएँ तो ऐसे प्रश्नों को कैसे सॉल्व करेंगे। कह रहा है कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में, आइएगा मानचित्र देखिएगा, मानचित्र देखिएगा, सॉरी मानचित्र देखिएगा, ये है मानचित्र, ठीक है, इसको हम हटा देते हैं सारी चीजों को। मानचित्र देखिएगा, कह रहा है कि कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में, तो अब राज्य दिया गया, जिस राज्य से पूछा जाए उस राज्य पर हमें क्या करना है, चारों दिशाएँ इंडिकेट कर देनी है। जैसे कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में पूछा जा रहा है तो हम क्या करेंगे, हम ये करेंगे कि जहाँ पर कर्नाटक है, जहाँ पर कर्नाटक है यहाँ से हम चार दिशाएँ बना देंगे, ऊपर वाली उत्तर, आगे वाली पूरब, नीचे वाली दक्षिण और पीछे वाली पश्चिम। कह रहा है कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में, है ना, कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में। अब बताइएगा दक्षिण पूर्व कौन सा है, दक्षिण ये है, पूरब ये है, तो दक्षिण पूर्व ये हो गया, कौन सा राज्य होगा, तमिलनाडु।
है ना। दूसरे टाइप का क्वेश्चन ऐसा रहेगा, दूसरे टाइप का क्वेश्चन ऐसा रहेगा, वो आपको राज्य देगा और दिशा देगा और दूसरा राज्य पूछेगा। वहां पर क्या थे, दोनों राज्य दिए जा रहे थे, रूल नंबर एक में दोनों राज्य दिए जा रहे थे और आपसे दिशाएं पूछी जा रही थी। यहां पर आपको एक राज्य दिया जा रहा है, कर्नाटक राज्य दे दिया गया और एक दिशा दे दी गई कि कर्नाटक के उत्तर दक्षिण पूर्व में कौन सा राज्य स्थित है। मान लीजिएगा इसी को ऐसा ही बना सकते हैं कि कर्नाटक के उत्तर में कौन सा है, उत्तर में कौन सा है, महाराष्ट्र। कर्नाटक के दक्षिण पूर्व में कौन सा, दक्षिण पूर्व तो हो गया, कर्नाटक के उत्तर पूर्व में कौन सा है, तेलंगाना है। कर्नाटक के उत्तर पश्चिम में कौन सा है, उत्तर पश्चिम में ये हो गया गोवा है, है ना। कर्नाटक के पश्चिम और दक्षिण में कौन सा है, तो यहां पर लक्षद्वीप हो जाएगा। समझ में आई बात? राज्य अगर दिया जाए, राज्य दिया गया है और दिशा दी जाए, दूसरा राज्य पूछा जाए, दूसरा स्थान पूछा जाए, तो जो राज्य दिया गया है वहीं से हमें क्या करनी है, दिशाएं इंडिकेट करनी है, वहीं से दिशाओं का निर्माण कर देना है। और दिशा इंडिकेट कर देगी तो वहां पर आप समझ जाएंगे कि कौन सा राज्य। लेकिन ऐसे प्रश्न आप तभी करने में एक्सपर्ट हो पाएंगे या तो आप अपने साथ एग्जामिनेशन हॉल में मानचित्र ले जाइएगा, जो कि संभव नहीं है, मानचित्र ले जाना अलाउ नहीं होता है, या फिर क्या कीजिएगा, या फिर आप अभ्यास कीजिएगा, कुछ कुछ अभ्यास कीजिएगा और भारत के मानचित्र को बनाना सीख जाइएगा। भारत के मानचित्र को बनाने के साथ साथ ये भी सीख जाइएगा कि किस दिशा में कौन सा राज्य है, कि किस दिशा में कौन सा राज्य है। ये दो प्रकार के क्वेश्चन अभी तक मैंने आपको समझाए, ये दो प्रकार के क्वेश्चन अभी तक मैंने आपको समझा है। तीसरे प्रकार के क्वेश्चन, तीसरे प्रकार के क्वेश्चन होते हैं जैसे तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं, यानी कौन सा राज्य किस राज्य को स्पर्श करता है। रट्टा नहीं मारना है, पहली बात तो यह है कि रट्टा नहीं मारना है, तीसरे टाइप का क्वेश्चन है। तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं, केरल के निकटवर्ती राज्य कौन से, सबसे ज्यादा ही दो राज्य पूछे जाते हैं। कुछ नहीं करना है, दो से चार बार मानचित्र का अभ्यास करना है। इस प्रकार से भारत का मानचित्र बनाइएगा। एक केरल है, बखूबी जानते हैं, ये तमिलनाडु है सर, तमिलनाडु के ऊपर याद रखिएगा, तमिलनाडु के ऊपर आंध्र प्रदेश है और केरल के ऊपर कर्नाटक, ऐसे याद रख लीजिएगा। अब देखिएगा, इमेजिन करना है केरल किससे सीमा बनाएगा, कर्नाटक और तमिलनाडु से, और तमिलनाडु किससे सीमा बना रहा है, केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। ऐसे ही नवीन राज्य तेलंगाना, मैंने पिछली क्लास में भी आपको बताया है, तेलंगाना जो कि उनतीसवां राज्य बना था भारत का, है ना। इससे भी क्वेश्चन बनते हैं कि तेलंगाना कौन कौन से राज्यों को स्पर्श करता है, तो इसमें आपको थोड़ा सा अभ्यास करने की आवश्यकता रहेगी। आप कौन सा राज्य है और वह कौन से राज्य के साथ सीमा साझा करता है, यह आपको थोड़ा सा पढ़ना होगा, इसका अभ्यास करना होगा। तो आंध्र प्रदेश, आंध्र सॉरी तेलंगाना है, तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग हुआ, ये तो जान ही रहे हैं। तेलंगाना यहाँ पर किससे सीमा बना रहा है? छत्तीसगढ़ से, यहाँ महाराष्ट्र से और यहाँ कर्नाटक। इनके लिए थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा। संस्था आपके लिए दिवाली के बाद कुछ ऐसा हम लोग प्रैक्टिस सेट भी लेकर आएँगे जिनमें आपको ऐसे कई सारे प्रश्न मैं आपको कराऊँगा और निश्चित रूप से इतने बढ़िया ढंग से आपको प्रश्न करा दिए जाएँगे कि एग्जामिनेशन हॉल में जैसे ही प्रश्न आप देखेंगे तुरंत उसका आप आंसर कर पाएँगे, तुरंत आप उसका आंसर कर देंगे। ठीक है, चल तीसरे टाइप का प्रश्न है, ये बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं। अब चौथे टाइप का प्रश्न जो है, जो चौथे टाइप का प्रश्न है, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट प्रश्न होते हैं। डिफिकल्ट मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर आपको मानचित्र का अनुभव है, अगर आपको मानचित्र के बारे में थोड़ी बहुत भी समझ है, तो यह क्वेश्चन वास्तव में बहुत सिंपल रहेंगे। और यदि आपको मानचित्र की समझ नहीं है तो हो सकता है कि थोड़े से प्रश्न ये डिफिकल्ट रहे, थोड़े से प्रश्न डिफिकल्ट रहे। जैसे क्वेश्चन इस प्रकार से है, जैसे क्वेश्चन इस प्रकार से समझिएगा, जैसे क्वेश्चन इस प्रकार से है, समझने का प्रयास कीजिएगा कि कोई व्यक्ति, समझिएगा प्रश्न है कि कोई व्यक्ति शिमला की, हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला, ठीक है, आप इंडिकेट करिएगा शिमला कहाँ है। कोई व्यक्ति हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला से अहमदाबाद की यात्रा करता है, अहमदाबाद सोचिएगा, अहमदाबाद कहाँ है सर? अहमदाबाद सर गुजरात में है। अहमदाबाद की यात्रा करता है एवं अहमदाबाद से वह उत्तर प्रदेश की यात्रा करता है या अहमदाबाद से वह पटना की यात्रा करता है। पहले वो शिमला से कहाँ आया? अहमदाबाद, और अहमदाबाद से वो कहाँ जा रहा है? यहाँ पर ए पॉइंट बना लेते हैं। अहमदाबाद से मैंने कहा वो जा रहा है पटना, पटना की ओर यात्रा कर रहा है, पटना जा रहा है। तो बताइएगा वह किस मार्ग में, वह किस दिशा में यात्रा कर रहा है? तीस चौथे प्रकार का ही समझिएगा फिर से। मैंने कहा कि कोई व्यक्ति है जो शिमला से अहमदाबाद की यात्रा किया और अहमदाबाद से फिर पटना की यात्रा किया। या मान लीजिएगा आपको टफ लग रहा है, मैं और सिंपल कर देता हूं। कोई व्यक्ति है जो हिमाचल प्रदेश से गुजरात की यात्रा किया और गुजरात से फिर बिहार की यात्रा किया। अब ठीक है, शहर नहीं दे रहा हूं मैं, राज्य दे रहा हूं। तो अब ऐसे प्रश्नों में पूछ रहा है, फिर समझिएगा कि एक व्यक्ति है जो हिमाचल प्रदेश से गुजरात की यात्रा करता है, गुजरात से बिहार की यात्रा करता है, तो बताइएगा वह किस दिशा में जा रहा है। यहां पर दो पॉइंट हैं, समझने का प्रयास कीजिएगा। वो हिमाचल प्रदेश से गुजरात की यात्रा किया और गुजरात से कहां की यात्रा कर रहा है? बिहार की। आपको अंतिम वाला पकड़ना है, अंतिम वाली दिशा पूछी जाती है इसमें। इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि वह हिमाचल प्रदेश से गुजरात आया तो वह किस डायरेक्शन में आया, इसका कोई लेना देना नहीं। अंत में क्या पूछा उसने कि वो गुजरात से पटना जाता है या गुजरात से बिहार जाता है तो वह किस दिशा में जा रहा है। तो अंत में वो गुजरात से कहां जा रहा है, गुजरात से बिहार जा रहा है, यही पूछ रहा है। तो जिस शहर से वो अंत में जाएगा, वहीं पर आपको चार ऐसे डंडे बना देने हैं। ऊपर वाली दिशा उत्तर है, नीचे वाली दिशा दक्षिण है, आगे वाली पूरब है और पीछे वाली पश्चिम है। तो बताइएगा ए वाली दिशा कौन सी है? अगर ये पूरब है, अगर ये उत्तर है तो ये कौन सी है? नॉर्थ ईस्ट है। वह उत्तर पूर्व दिशा में यात्रा कर रहा है। वह किस दिशा में यात्रा कर रहा है? उत्तर पूर्व दिशा में यात्रा कर रहा है। सिंपल सा है, बताइएगा है या नहीं है? दूसरा देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन कराता हूं इसी में एक आपको। जैसे मैंने कहा कि एक व्यक्ति है जो लखनऊ से भोपाल की यात्रा करता है और भोपाल से वो हैदराबाद की यात्रा करता है। लखनऊ से भोपाल की यात्रा करता है और भोपाल से कहां की यात्रा करता है? भोपाल से हैदराबाद की यात्रा करता है। तो बताइएगा उसकी गंतव्य दिशा क्या है, वो किस दिशा में यात्रा कर रहा है? ऐसे क्वेश्चन है। तो आपको अंतिम वाला पार्ट पकड़ना है। वो लखनऊ से भोपाल जा रहा है। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है, भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी। इक्कीस डायरेक्शन में है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं। अब कहा जा रहा है वह मध्य प्रदेश से कहा जा रहा है? मध्य प्रदेश से वो हैदराबाद जा रहा है। मध्य प्रदेश से हैदराबाद गया, मध्य प्रदेश से कहा जा रहा है? हैदराबाद। तो बताइएगा वह किस दिशा में यात्रा कर रहा है? कुछ नहीं करना है, बहुत आसान है। मध्य प्रदेश से गया ना, तो यहाँ पर चार ऐसे डंडे बनाइएगा, ऊपर वाला उत्तर, आगे वाला पूरब, नीचे वाला दक्षिण, पीछे वाला पश्चिम। हम ये भी नहीं कर सकते, देखो भोपाल के बिल्कुल दक्षिण में नहीं है, बल्कि भोपाल से थोड़ा सा इस साइड है, तो ये ईस्ट हो गया, ये साउथ हो गया, ये हो गया साउथ ईस्ट। वो साउथ ईस्ट दिशा में यात्रा कर रहा है। वो किस दिशा में यात्रा कर रहा है? यात्रा कर रहा है साउथ ईस्ट, यानी दक्षिण पूर्व दिशा में यात्रा कर रहा है व्यक्ति। क्लियर है? चलिए अब इसी पर आधारित प्रश्न पूछे गए हैं CTET में, देखिएगा प्रश्न देखिएगा और समझने का प्रयास कीजिएगा। देखो इसी प्रकार का प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार भी इसी प्रकार का है। हाँ ठीक है, एक क्वेश्चन मैं करा चुका हूं, देखिएगा। कह रहा है भारत में दिल्ली की स्थिति के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। देखो दिल्ली के सापेक्ष पूछ रहा है ना, देखो एक क्वेश्चन में पहला टाइप वाला है, इसको कराना भूल गया मैं। यहां देखो दिल्ली के सापेक्ष पूछ रहा है ना, ये भारत का मानचित्र है, यहां दिल्ली है। चलो दिल्ली के सापेक्ष पूछ रहा है, ऐसे चार डंडे बना दो, ए उत्तर हो गया, ए पूरब हो गया, ए दक्षिण हो गया और ए वाला हो गया पश्चिम, ए वाला हो गया पश्चिम। दिल्ली के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला, ये बताइएगा शिमला कहां पर होगी? लगभग यहां होगी, तो शिमला होगी नॉर्थ ईस्ट में। और क्या कह रहा है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, भोपाल लगभग इस दिशा में है, तो ये हो गया साउथ ईस्ट, ये हो गया साउथ ईस्ट। अगर आप इसी को चाहें तो मानचित्र में देख लीजिएगा।
दिल्ली के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी। अब देखो वहाँ तो मैंने ओरल बनाया, यहाँ देख लो, दिल्ली के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी। तो दिल्ली के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी एकदम उत्तर में नहीं है, एकदम उत्तर में नहीं है, ये इस साइड है, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये हो गया नॉर्थ ईस्ट, ये हो गया नॉर्थ ईस्ट। और कह रहा है भोपाल, तो भोपाल भी बिल्कुल दक्षिण में नहीं है, बल्कि हो जाएगा साउथ और साउथ के साथ साथ ईस्ट। हालाँकि एक विवादित प्रश्न है, इसका आंसर उत्तर और दक्षिण भी हो सकता है, लेकिन उत्तर और दक्षिण नहीं लगाएँगे, क्योंकि आप गौर से अगर मानचित्र देखेंगे तो दिल्ली की जो स्थिति, अगर यहाँ से हम सीधी रेखा खींचें तो ये भोपाल बिल्कुल इसके सीध में नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा साइड पड़ेगा, और शिमला भी बिल्कुल सीध में नहीं पड़ेगा। हाँ, हम कह सकते हैं अगर मान लीजिएगा हम वरीयता देंगे, यहाँ पर मैंने क्या बताया था, यहाँ नॉर्थ ईस्ट को वरीयता देंगे, यहाँ पर साउथ ईस्ट। अगर नॉर्थ ईस्ट साउथ ईस्ट नहीं है तो इसको हम उत्तर वरीयता दे सकते हैं, और इसको हम क्या वरीयता दे सकते हैं, दक्षिण। इसको हम क्या वरीयता दे देंगे, दक्षिण वरीयता दे देंगे। अब देखिएगा एक क्वेश्चन और है जो अभी मैंने समझाया हूं, देखो नई दिल्ली में रहने वाला कोई व्यक्ति पहले भोपाल और फिर रांची की यात्रा करता है, उसकी यात्रा की दिशा होगी। देखो नई दिल्ली में कोई व्यक्ति रहता है, पहले वह कहाँ जाता है, भोपाल जाता है। आइएगा, नई दिल्ली में कोई व्यक्ति रहता है और पहले वह कहाँ जा रहा है, भोपाल जा रहा है। नई दिल्ली से वो कहाँ गया, भोपाल गया, और भोपाल से कहाँ गया, भोपाल से कहाँ गया, वो रांची गया। कह रहा है उसकी यात्रा की दिशा बताइएगा। तो देखो ये तो बिल्कुल सीधा सीधा हो गया, ये यह तो बिल्कुल सीधा सीधा हो गया। यहाँ पर ईस्ट है, यहाँ पर वेस्ट है, यहाँ पर नॉर्थ है और यहाँ पर साउथ है। तो वो किस दिशा में यात्रा कर रहा है, पूरब दिशा में। किस दिशा में यात्रा कर रहा है, पूर्व दिशा में यात्रा कर रहा है। इस प्रकार के प्रश्न बनेंगे आपसे, है ना। अब एक क्वेश्चन और है इसी में, पहला क्वेश्चन इसमें और है, वो भी मैं करा देता हूँ। एक क्वेश्चन और है, मैं पाँच क्वेश्चन लेकर आया था। हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ स्थित है, ये बताइएगा। जब भी ऐसे प्रश्न आ जाए थोड़ा सा अपना पूर्व ज्ञान का उपयोग कीजिएगा। झारखंड किस राज्य से अलग हुआ है, बिहार से। झारखंड किस राज्य से अलग हुआ है, बिहार से। अब बिहार पहले देखिएगा, किसी ऑप्शन में क्या बिहार है, नहीं है। कह रहा है उड़ीसा के उत्तर में। अगर आप भारत का मानचित्र देखेंगे तो झारखंड कहाँ पर है, झारखंड ये है, ये उड़ीसा है, तो बिल्कुल उड़ीसा के उत्तर में है, बिल्कुल सही है, पहला ही ऑप्शन मिल गया उड़ीसा के उत्तर में। छत्तीसगढ़ के दक्षिण पूर्व में, दूसरा विकल्प देखिएगा, छत्तीसगढ़ के दक्षिण पूर्व में, तो दक्षिण ये है और पूरब ये है, तो झारखंड तो यहाँ, दूसरा विकल्प गलत हो गया। तीसरा विकल्प देखिएगा उत्तर प्रदेश के पश्चिम में, तो उत्तर प्रदेश के पश्चिम में तो दिल्ली है, राजस्थान है। पश्चिम बंगाल के पूर्व में, पश्चिम बंगाल के पूर्व में बंगाल की खाड़ी है, तो सही आंसर ऑप्शन ए हो गया। यहाँ पर थोड़ा सा पूर्व ज्ञान की आवश्यकता होती है।
यहाँ पर इसकी आवश्यकता होती है, यहाँ पर थोड़े से पूर्व ज्ञान की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार आपके मानचित्र पर आधारित प्रश्न बनते हैं। इस क्लास को एक बार आप और देखिएगा, आपके मानचित्र के एक भी प्रश्न गलत नहीं होंगे। और जब विधिवत रूप से आपकी प्रैक्टिस सेशन प्रारंभ होगा CTET के लिए, जब आपका विधिवत रूप से प्रैक्टिस सेशन प्रारंभ होगा तो आप देखिएगा मैं यही प्रश्न आपको कराऊंगा और निश्चित तौर पर आप उन प्रश्नों के आंसर देने में समर्थ रहेंगे। यदि आपने मेरी कही, मेरे द्वारा कही गई बातों को यदि सिंसियरिटी के साथ सुना है, अच्छे से आपने सुना है और उन पर अगर आपने अच्छे से वर्क किया तो निश्चित तौर पर एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आप ना कर पाए, आप सभी प्रश्नों के अच्छे से आंसर दे पाएंगे। ठीक है, तो पिछले लेक्चर में मैंने आपको राज्यों पर आधारित प्रश्न करा दिए थे और इस लेक्चर में मैंने मानचित्र पर आधारित प्रश्न आपको सॉल्व करा दिए। ठीक है, आज की क्लास को यहीं रखते हैं। बढ़िया तैयारी के लिए जरूर जुड़िएगा। TARGET with alok अर्थात टारगेट ऑन आपका ही चैनल है, आपकी ही संस्था है और प्रत्येक बार आपके लिए, प्रत्येक एग्जाम के लिए हम सभी बेहतर से बेहतर करने का प्रयास करते हैं। इन्हीं इन्हीं शुभकामनाओं के साथ विदा ले रहा हूं आपसे। अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होगी। Thank you.